हेलो जी, नमस्ते जी, welcome to my another video. तो परंपरा के अनुसार आप लोग मेरी शॉर्ट्स ही देखते हो यार, लॉन्ग वीडियो नहीं देखते। इसको पर मैं लॉन्ग में डालूँगी यार, प्लीज़ देख लेना, तीन ही मिनट के ज़्यादा नहीं है। ओके, तो आज हम बनाते हैं सोयाबीन की छोटे छोटे जो छोटे छोटे बड़ियाँ होती हैं, इनको क्या बोलते हैं, चंक्स। हाँ, बिल्कुल मिनी वाली लेना। इसको पहले भिगो देंगे, फिर उबाल लेंगे, फिर हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। एक मतलब बड़े वाले अनियन में से मैंने हाफ़ का ये ऐसे बनाया था, हाफ़ को ऐसे कट कर लिया था थोड़े बड़े पीसेस में, कर ले कर ले। और एक टमाटर और हरी मिर्च को ऐसे कर लिया, उबाल के इसको स्क्वीज़ आउट कर लेंगे सारे पानी को। फिर हम इसको छोंकते हैं, वही ऑयल जो भी आपको लेना है उसमें हम डालेंगे हींग, काली मिर्च, अजवाइन और जीरा। फिर एकदम से हम अपना जो बिल्कुल पहले हमने बारीक वाला मसाला किया था उसको डाल देंगे। अच्छे अच्छे से उसको सोटे करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे, ठीक है जी। जब वो ब्राउन हो जाएगा ना, उसको साइड करके उसी पैन में पहले बड़े वाले डाल देंगे, थोड़े से ही इनको बस एक दो बार घुमाना है, फिर मिक्स कर देना आपस में दोनों को। हमें उनको ज़्यादा नहीं मतलब ब्राउन करना था, क्योंकि वो ऐसे ही अच्छे लगते हैं, जैसे हम पनीर में डालते हैं ना उस टाइप से ही। फिर जब ये थोड़े से अच्छा सा कलर आ जाएगा इसमें, तो हम इसमें फिर अपना टमाटर वाला प्योरी डाल देंगे। मतलब इसमें हरी मिर्च भी है और जिंजर भी डाल सकते हो अगर डालना है तो, भी घर पे नहीं था तो मैंने नहीं, नहीं डाला। फिर एज़ यूजुअल नमक डालती हूँ मैं पहले, फिर सब अपने वही सूखे नशे डालने हैं इसमें <laughs> सारे के सारे डाल देना, ठीक है। वैसे भी आप सब लोग क्या, हम सब लोग नशेड़ी हो रखे हैं स्वादिष्ट खाने के, <laughs> नहीं मिलता तो कुछ और ही खाने की क्रेविंग्स होती हैं, खाना तो हमें टेस्टी होता है ना। चलो जी आगे इसमें हल्का सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम इसको ही पकाएंगे थोड़ी देर ना, ये अच्छा सा वो हो जाएगा फिर ना। उसके बाद जी इसमें हम क्रीमीनेस के लिए क्या डालते हैं वो आप लोग फ्रेश क्रीम ले लेना, अगर घर की मलाई हो तो वो डाल देना। मैंने ये दूध से निकाली थी, ताज़ी थी। इसको अच्छे अच्छे से करेंगे। इसका कलर थोड़ा ऐसे हो गया था, लाइट हो गया था ऑब्वियसली because दूध डल मतलब मलाई डल गई थी। थोड़ा सा और कलर अगर किसी को रेड रेड चाहिए तो देगी मिर्चें ज़्यादा डाल देना वही, ठीक है। <laughs> ओके। और उसके बाद इसमें हम अपनी वही जो हमने बॉईल करके रखे हुए थे soyabean chunks वो डाल देंगे, ठीक है जी। उसके बाद क्या, हाँ बस इसको अच्छे से पकने रखना है, ये पकती रहेगी। हरा धनिया है तो वो डाल देना, अभी उस दिन नहीं था घर पे तो मैंने नहीं डाला, ठीक है जी। इसको खाएंगे हम क्रिस्पी क्रिस्पी रोटी के साथ। <laughs> आप पराठा भी खा सकते हो भाई, ठीक है जी। और जिसने रोटी वाली शेप पे कमेंट किया था, हेक्सागन वाली शेप, तो मैं एक दिन ट्राई करूँगी, बहुत जल्दी उसकी वीडियो डालूँगी, ठीक है। इंजॉय करो, खाओ, सब्सक्राइब करके जाओ। Thank you.